रुक करते हैं आज की सुपरफास्ट खबरों की ओर।
शिवराज के राज में रसूखदारों का बोलबाला, पुलिस प्रशासन भी रहता है रसूखदारों के सामने नतमस्तक। बामीठा थाना अंतर्गत सीलोन चौकी के मामले सामने आए हैं। पहला मामला रामकुंअर पटेल पति गोकुल पटेल की कृषि भूमि ग्राम झमटूली में है, जिस पर गांव के ही रसूखदार कब्जा करने के मकसद से आए दिन किसान रामकुंअर को धमकियां देते हैं, मारपीट करते हैं। विगत नौ वर्षों से लगातार बमीठा थाना और सीलोन चौकी में आवेदन दे रही है, लेकिन आज दिनांक तक कोई भी सुनवाई या निराकरण नहीं हुआ है। इससे पता चलता है कि पुलिस भी रसूखदारों के सामने नतमस्तक रहती है। दूसरा मामला भी झमटूली ग्राम का है। शंकर पटेल के द्वारा ग्राम में ही कृषि भूमि खरीदी थी दो हज़ार पंद्रह में, जिसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हो चुका था, लेकिन विक्रेता के द्वारा जबरन फिर से कृषि भूमि पर कब्जा कर लिया गया। फरियादी के द्वारा न्यायालय में मुकदमा चला। फरियादी को वापस कब्जा दिलाए जाने के लिए बमीठा थाना को दो हज़ार सत्रह में आदेशित किया गया था, लेकिन तीन वर्ष बीत जाने के बाद भी आज दिनांक तक फरियादी अपनी कृषि भूमि को पाने के लिए परेशान घूम रहा है, जिससे यह साफ पता चलता है कि पुलिस प्रशासन भी रसूखदारों के सामने नतमस्तक है। पुलिस प्रशासन को न ही न्यायालय के आदेश का सम्मान है और न ही एस डी एम के आदेश की परवाह। फरियादियों के द्वारा जनसुनवाई में आवेदन दिया गया, न्यायालय में मुकदमा लगाया गया, एस डी एम कोर्ट में आवेदन किया, फिर भी किसी भी प्रकार का कोई भी परिणाम ना निकला। अब यह हालात है कि दोनों फरियादी इतने परेशान हो चुके हैं कि दोनों फरियादी आत्मदाह करने के लिए मजबूर हैं। जब इस मामले में थाना प्रभारी से बात करना चाहिए तो किसी भी प्रकार का जवाब देने से इनकार कर दिया गया। बुन्देली न्यूज।
आपका नाम?
गोकल।
आगे क्या लिखते हैं?
आगे पटेल।
कहाँ के निवासी हैं आप?
झमटुली।
झमटुली के हैं आप।
हाँ, जिला छतरपुर।
जिला छतर,
यहाँ विवाद क्या बना है आपका, क्या परेशानी है आपके लिए?
हम परेशानी ये है कि हम नौ दस साल हो गया है हमें जगह खरीदते खरीदते ब्राह्मण के लाए कि माँ हमें मिल नहीं पा, कम कुलाड़ी लेके आओ, कम कचू लेके आओ, सब तो हम फांसी लगा के मर रहे।
जी जी। कौन कौन ब्राह्मण?
एक गुलजारी है, पंडित हैं और कल्लू हैं,
कल्लू है, ये तीनों
मत
और तीनों लगे।
कुलारी ले ले फिर रहे, लठ ले हैं।
मार मारपीट भी की आपके साथ?
हाँ, मार मारपीट भी किया है।
हाँ, मारपीट भी हो गया हमारे पास। राम को
और रिपोर्ट रिपोर्ट भी आपने?
रिपोर्ट हमने कई कई बार रिपोर्टें डाल चुके हैं, हमारी कोई सुनाई नहीं हो रही है।
अच्छा जी, ये बताओ, यदि आपको न्याय नहीं मिलता तो आप क्या करेंगे?
हम जाएंगे दिल्ली जाएंगे, पक्के फांसी लगा के मारे जाएंगे।
फांसी लगा के मरेंगे। अब क्या कोई सुनाई नहीं हो रही,
हाँ
मतलब आपकी सुनाई नहीं होगी तो आप फांसी लगा के?
हाँ, फांसी लगा के मारे जाएंगे।
मर जाएंगे।
चलो ठीक, धन्यवाद आपका।
शंकर दीन पटेल,
कहाँ के निवासी हैं आप?
ग्राम पंचायत झमटुली के मंजरा पुतरियान की।
अच्छा अच्छा, जो जो क्या है आपके साथ मामला, क्या है आपका?
हाँ सर, उन्नीस ग्यारह दो हज़ार पंद्रह को दरबारी पटेल ने मुझे ज़मीन विक्रय की थी, तो पाँच लाख रुपए में उन्होंने मुझे विक्रय पत्र करवा दिया।
अच्छा। जी।
स्वयं उनके पिताजी उस रजिस्ट्री में गवाह भी हैं।
जी।
फिर मैं सर बच्चों को पढ़ाने के उद्देश्य से सोलह हाँ दो हज़ार सोलह में छतरपुर चला गया।
जी।
और वहीं पे महिंद्रा फर्स्ट चॉइस में मैं काम भी करता हूँ फील्ड वर्क का।
जी। जी।
तो जब मैं वहाँ से आया तो ये लोग उस ज़मीन पर फसल बोए हुए थे।
जी।
मैंने मना किया, बोले तुम्हारी ज़मीन यहाँ पे नहीं है, अपना सीमांकन कराओ, नपवा लो दुखवा लो कहाँ पे है।
जी।
मैंने सीमांकन करवाया तो वहीं पर निकली।
जी। जी।
ये लोग कब्जा छोड़ने को तैयार नहीं थे।
जी।
तहसीलदार साहब के यहाँ आवेदन किया तो उन्होंने कब्जा वापसी का आदेश कर दिया।
जी।
तो मौके पे आर आई पटवारी और पुलिस पुनः आए, लेकिन वे कब्जा छोड़ने को तैयार नहीं है।
जी।
फिर मैंने एस डी एम साहब के यहाँ आवेदन दिया तो वहीं उनके पास अभी फाइल चलती है, दो साल हो गए हैं, कोई कार्रवाई भी नहीं कर रहे हैं।
जी।
कलेक्टर साहब के यहाँ आवेदन दिया जन सुनवाई में, उन्होंने भी कोई कार्रवाई नहीं की। एस पी साहब के यहाँ आवेदन दिया, वो भी कार्रवाई नहीं करते हैं। ये लोग बार बार उस खेत पर फसल बो लेते हैं। हम चौकी थाने जाते हैं तो चौकी वाले कहते हैं तुम एक ही आदमी की रिपोर्ट करने बार बार आते हो, तो उनसे कहते हैं कि सर आप कार्रवाई नहीं करोगे तो हम कहाँ जाएंगे रिपोर्ट करने के लिए, किसको सुनाएंगे।
अच्छा, ये उस ज़मीन पे क्या आप लोन वगैरह लिए है क्या?
हाँ, मैंने एक्सिस बैंक शाखा छतरपुर में लोन लिया, ढाई लाख रुपए का सैंक्शन करवाया हूँ
अच्छा, कितने दिन हो गए जी?
सर। लोन लिया था मैंने सत्रह में।
दो हज़ार सत्रह में।
हाँ सर।
ये बताओ, यदि आपको न्याय नहीं मिलता तो क्या करेंगे आप?
अब न्याय नहीं मिलता है तो अब सीधा हम वहाँ जाएंगे किसान आंदोलन में दिल्ली, हम सपरिवार जाएंगे और एक महिला और छता हमारे ग्राम पंचायत की, वो भी इसी प्रकार से परेशान है, उसकी भी कोई नहीं सुनता। वो नौ साल से परेशान है, हम तीन साल से चक्कर लगा रहे हैं। वहाँ जाएंगे, अपनी बात को मीडिया के सामने अपने किसान भाइयों के साथ में रखेंगे कि हमारे साथ जे जे अन्याय हो रहा है। यदि हमको कहीं भी न्याय नहीं मिलता तो हम परिवार सहित आत्मदाह करेंगे वहीं पे।
चलो, धन्यवाद आपको।